हेलो फ्रेंड्स, मैं मनदीप स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल पर। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में 38 साइज़ का बैक नेक डिज़ाइन मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी डीप नेक पर। तो ये मेरा मेन फैब्रिक है और ये अस्तर का फैब्रिक है। सबसे पहले कटिंग करने के लिए हमने अस्तर के कपड़े को इस तरीके से फोल्ड करके रख लेना है। एक लाइन ड्रॉ करके नीचे से कपड़े को सीधा कर लेंगे। इसके बाद टोटल लंबाई लेंगे। तो जितना भी लेंथ आपको तैयार रखना है उसमें एक इंच मार्जिन का प्लस करके लेंगे। टोटल लंबाई मैंने रखी है साढ़े चौदह इंच, साढ़े तेरह लेंथ मुझे तैयार रखनी है इसकी। डीप नेक के अकॉर्डिंग शोल्डर का मेजरमेंट रखेंगे साढ़े पाँच इंच, यहाँ से भी साढ़े पाँच इंच पर मार्क कर लेंगे। और आर्म होल लिए हैं मैंने पौना छः इंच। तो इस तरीके से शोल्डर एंड आर्म होल की लाइन बनानी है। चेस्ट का चौथा भाग यहाँ पर लेंगे, अड़तीस साइज़ का चौथा भाग लेंगे साढ़े नौ इंच और डेढ़ इंच एक्स्ट्रा रखेंगे मार्जिन के लिए। मार्जिन आप दो इंच भी ले सकते हैं अपने ब्लाउज़ में। चेस्ट की लाइन ड्रॉ कर लेंगे। आधा इंच बाहर की तरफ लेते हुए मार्किंग करेंगे और बाहर वाली लाइन से ही आर्म होल की गोलाई करेंगे। कमर का मेजरमेंट लेंगे, कमर है बत्तीस इंच, उसका चौथा भाग लेंगे आठ इंच, डेढ़ इंच एक्स्ट्रा मार्जिन और एक इंच एक्स्ट्रा और लिया है कमर की प्लेट्स के लिए। तो देखिए मैंने यहाँ पर मार्किंग पूरा कर लिया है और अब हमने इसे कटिंग करना है। कटिंग करने के बाद गले का मेज़रमेंट लेंगे। गले की जो विड्थ है वो लेंगे ढाई इंच पर, टू पॉइंट फाइव इंच। और गले की लंबाई आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा करके ले सकते हैं। मैंने रखा है दस इंच। और इस तरीके से कि स्क्वायर बॉक्स जैसा यहाँ पर बना लेंगे गले का शेप ड्रॉ करने के लिए। अब मैं यहाँ पर बना रही हूँ मटका गला। तो इस तरीके से सिंपल हमें पॉट शेप दे देना है। आप चाहें तो यहाँ पर पान शेप और राउंड नेक भी ले सकते हैं। गले को इस तरीके से ड्रॉ कर लेने के बाद हमने करना है इसका कटिंग। गले को यहाँ पर देखिए मैंने गला कट कर लिया है और अब बैक पार्ट को मेन कपड़े पर भी कटिंग कर दिया है। इसके बाद हमें लेना है पेपर पेस्टिंग। पेपर पेस्टिंग को डबल फोल्ड करते हुए नीचे की तरफ रख लेंगे और एज it is यहाँ पर गले की मार्किंग कर देंगे। इसके बाद बाहर की तरफ से बढ़ाते हुए पेपर पेस्टिंग को इस तरीके से कट कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने पेपर पेस्टिंग कटिंग कर दिया है। अब हमें लेना है अस्तर वाला कपड़ा। अस्तर के कपड़े को इस तरीके से रखेंगे नीचे की तरफ और इसके ऊपर रखना है पेपर पेस्टिंग। पेपर पेस्टिंग को अटैच कर देंगे पिन के साथ इस तरीके से और यहाँ पर हमने सिलाई लगा देनी है। तो पेपर पेस्टिंग कपड़े के साथ यहाँ पर अटैच हो जाएगा अच्छे से। तो एक कॉर्नर की सिलाई लगाकर इसे अटैच करेंगे।
एक तरफ से मैंने सिलाई लगा दी है, अब दूसरी तरफ से भी सिलाई लगा लेंगे इसी तरीके से। इसके बाद जितना भी बीच का एक्स्ट्रा पेपर पेस्टिंग है इसे हमने कट करके निकाल देना है। इसके बाद लेंगे मेन फैब्रिक। मेन कपड़े को नीचे की तरफ सीधा करके रखेंगे और अस्तर वाले कपड़े को इसके ऊपर रखते हुए अच्छे से पिन के साथ इसे अटैच कर लेंगे। दोनों तरफ से बराबर करते हुए पिन लगाएंगे। अब इसके ऊपर मैं सिलाई लगा रही हूँ, तो एक पैर का मार्जिन कवर करते हुए अच्छे से फिनिशिंग के साथ सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगाने के बाद जितना भी बीच का एक्स्ट्रा कपड़ा है इसे हमने कट करके निकाल देना है और पूरे ही नेक पर छोटे-छोटे कट लगा देने हैं। नेक पर कट लगाने के बाद एक सिलाई अस्तर के कपड़े को इस तरफ करते हुए लगाएंगे किनारे से। नीचे से मार्जिन को भी अस्तर वाली तरफ ही रखना है और इस तरीके से सिलाई लगा देनी है। सिलाई लगाने के बाद अस्तर के कपड़े को हमने पलट के अंदर की तरफ कर देना है फिनिशिंग के साथ और एक सिलाई ऊपर की तरफ से लगा देनी है नेक पर। ये देखिए, सिलाई लगाकर मैंने इसे पूरा कर लिया है। इसके बाद हमने बाहर की तरफ से भी इस पर सिलाई लगा देनी है। सिलाई लगाने के बाद जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसे कट करके निकाल देंगे। तो इस तरीके से हमने फैब्रिक को कट कर देना है। कपड़ा कट करने के बाद अब मैंने सेंटर में एक छोटा कट लगाया है। यहाँ से हमने कपड़े को फोल्ड करना है और चार इंच की लंबाई में प्लेट्स लगा देनी है। दोनों ही तरफ इसी तरीके से प्लेट्स लगा लेंगे। और अब मैं लगा रही हूँ नीचे की तरफ कमर पट्टी। तो नीचे से आधा इंच का मार्जिन कवर करते हुए हमने कमर पट्टी को अटैच कर लेना है। एक सिलाई अस्तर के कपड़े को इस तरफ करते हुए लगा लेंगे और पट्टी को कर लेंगे अंदर की तरफ फोल्ड। तो बैक पार्ट मेरा पूरा हो गया है। इसके बाद मैं इसका डिज़ाइन तैयार करूँगी। इसके लिए मैंने पट्टी कट करके रखी है। पट्टी की जो विड्थ है वो ली है मैंने यहाँ पर साढ़े तीन इंच और पट्टी की लंबाई आपको बढ़ा करके लेनी है यहाँ पर, क्योंकि इसका हम फ्रिल बनाएंगे और फ्रिल बनाने के बाद जो कपड़ा है वो बहुत ही छोटा हो जाता है। तो पट्टी को आप बढ़ा कर ही लीजिएगा। इसकी चौड़ाई आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा करके रख सकते हैं, साढ़े तीन चार इंच भी ले सकते हैं। मैंने साढ़े तीन लिया है और आप तीन इंच तक भी ले सकते हैं। पट्टी को डबल फोल्ड करते हुए सीधी सीधी एक सिलाई लगाएंगे। इसके बाद पट्टी को आपको फ्रिल डालनी है। तो यहाँ पर देखिए एक जैसी फ्रिल इस तरीके से पूरी पट्टी की बना लेंगे।
पूरी ही पट्टी पे हमने इस तरीके से फ्रिल बनाकर इसे पूरा कर लेना है। ये देखिए, फ्रिल मैंने बना ली है। अब इसके पास, सिलाई के पास तक जो एक्स्ट्रा कपड़ा है इसे हमने कट करके निकाल देना है इस तरीके से। और अब हम इसे अटैच करेंगे ब्लाउज़ के साथ। तो यहाँ पर इसे रखेंगे नेक के किनारे से, नेक के कॉर्नर से रखते जाएंगे और इस तरीके से यहाँ पर सिलाई लगाते जाएंगे। फ्रिल को बराबर से रखना है और पूरे नेक पर इस तरीके से अटैच कर लेंगे। फ्रिल को अटैच करने के बाद मैं ये लगा रही हूँ यहाँ पर लेस। तो इस तरीके से देखिए मैंने लेस को अटैच कर दिया है। लेस के दूसरे कॉर्नर पर भी सिलाई लगाएंगे। ये देखिए मैंने यहाँ पर भी सिलाई लगा दी है अच्छे से और ये पैटर्न हमारा बनके कंप्लीट हो गया है। इसके सेंटर में मैं एक फ्लावर बनाकर लगा रही हूँ। तो फ्लावर तैयार करेंगे, इसके लिए मैंने चौकोर कपड़ा कट करके रखा हुआ है। चौकोर कपड़ा लिया है मैंने यहाँ पर तीन इंच की लंबाई चौड़ाई में। इसे आपको ट्रायंगल में फोल्ड करना है और इस तरीके से सिलाई लगा देनी है। टोटल एक फ्लावर बनाने के लिए मैंने छः पैटर्न यहाँ पर लिए हुए हैं। सभी पैटर्न को इस तरीके से स्टिच कर लेंगे। अब इन्हें कट करते हुए हमने यहाँ पर फोल्ड कर लेना है। तो इस तरीके से फोल्ड करेंगे, फ्लावर का लुक देंगे इसे। एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर देंगे और सभी पैटर्न को इस तरीके से फोल्ड करते हुए तैयार कर लेंगे। इसके बाद हमने एक कपड़े का पीस लेना है और उस कपड़े के पीस पे इन सभी पैटर्न्स को अटैच कर देना है। तो एक छोटा पीस लेंगे और यहाँ पर इसे इस तरीके से फोल्ड करेंगे। एक एक करके सभी पैटर्न को इसके ऊपर रखते हुए हमने स्टिच कर लेना है फिनिशिंग के साथ। ये देखिए मैंने अच्छे से यहाँ पर सिलाई लगाकर इन सभी पैटर्न को अटैच कर दिया है। फ्लावर को हमने यहाँ पर लगा लेना है।
फ्लावर को मैंने अटैच कर दिया है। अब मैंने एक डोरी ली है, इसके साथ एक लटकन यहाँ पर तैयार कर लेंगे। इस तरीके से दोनों तरफ मैंने डोरी के लटकन तैयार कर ली है। अब इस लटकन को हमने फ्लावर के ऊपर अटैच कर लेना है। तो डोरी को इस तरीके से रखेंगे और ऊपर से भी फोल्ड कर देंगे और यहाँ पर एक सिलाई लगा देंगे। इस तरीके से देखिए मैंने डोरी को सिलाई लगाकर यहाँ पर अटैच कर लिया है। और इसी के साथ मेरा नेक डिज़ाइन बनके तैयार हो गया है। तो फ्रेंड्स, आपको आज का मेरा डिज़ाइन कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।